Okay so guys welcome again in another new video. So guys तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले Shirou वर्सेस यहाँ पे Moco कैरेक्टर। अब गाइस इन दोनों के पास जो कैरेक्टर की एबिलिटी है वो थोड़ा सा उलट फेर है, क्योंकि ये एक दूसरे का उल्टा है। अब मैं आप सभी को ऐसा क्यों बोल रहा हूँ ये चीज़ आपको इस वीडियो में समझ आ जाएगा। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल पे सेट कर देना है। तो देखो गाइस यहाँ पे उस साइड है Moco, Moco को जैसे हमने डैमेज दिया, बट Moco ने जैसे हमें डैमेज दिया उस पर यहाँ पर टिक आ गया। और Moco को हम डैमेज ना भी देंगे, अगर Moco हमको डैमेज देगा तब भी उसका टिक्स होगा। लेकिन Shirou कैरेक्टर में क्या है, जब तक आप Shirou कैरेक्टर लेके खेले हो एंड जब तक आपको डैमेज नहीं मिले इनेमी एक्सपोज नहीं होता। अभी देखना यहाँ पे टिक नहीं आया, इनेमी पे टिक इसलिए नहीं आया क्योंकि इसका एक कूल डाउन टाइम होता है, जो कि शायद से सही मुझे नहीं लगता, मतलब जो कि हमारे Moco कैरेक्टर में कूल टाइम नहीं है, बट यार Shirou कैरेक्टर में है। लेकिन अभी देखो यहाँ पे अभी टिक आया है, because यहाँ पे जो एक टाइम रहता है कूल डाउन टाइम, वो यहाँ पे उसके बाद अगर यानी कूल डाउन टाइम एंड होता है then आपको यहाँ पे इनेमी डैमेज देता है, then show होता है। तो ये चीज़ एकदम क्लियर है। सो गाइस तो अभी यहाँ पे हम देखने वाले, अभी यहाँ पे Moco, अभी भाई देखो यहाँ पे अलग सीन है, हमने बोला भाई यहाँ पे Moco उस साइड है एंड इस साइड Shirou कैरेक्टर। तो देखो गाइस यहाँ पे अगेन यहाँ पे डैमेज नहीं पड़ा because cool down time अभी चल रहा है। एंड जैसे कूल डाउन टाइम खत्म भाई सो होने, देखो गाइस अभी सो होने लगा, देख सकते हो टिक एकदम से आ जाता है। और यह एक 6 सेकेंड के लिए होता है। अगर इनेमी आपको दोबारा डैमेज देता है तो वो टिक हट जाता है, जहाँ तक मैंने अभी देखा है। तो देखो गाइस यहाँ पे Moco है और Moco ने अभी डैमेज मुझे नहीं दिया है और Moco को मैंने डैमेज दिया है, फिर भी यहाँ पे टिक नहीं आया। लेकिन जैसे Moco मुझे डैमेज देगा Shirou कैरेक्टर को, तो यहाँ पे देखना क्या सीन होता है भाई, टिक आ गए। अभी गाइस हम लोग Moco कैरेक्टर के साइड से भी देखने वाले हैं, तो ये वीडियो एकदम से ओपी वाला वर्सेस होने वाला है। एंड भाई हमने हेड मार दिया, मतलब कुछ भी।
चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू।
ओके सो गाइस तो हमने यहाँ पे ट्राई किया अगेन यहाँ पे फिस्ट फाइट का, देखते हैं यहाँ पे टिक शो होता है या फिर नहीं। तो गाइस सबसे पहले जैसे हमने यहाँ पे टिक किया था देखो शो हो रहा है, एंड जैसे Moco ने दोबारा मैं डैमेज दिया शो होना बंद हो गया। और सो गाइस इसके बाद हमने क्या पे ट्राई किया ग्रेनेड से। तो भाई यहाँ पे सीन ये है कि यहाँ पे Moco कैरेक्टर हम पे ग्रेनेड फेंकने वाला है एंड हम थोड़ा कम डैमेज खाने का ट्राई करेंगे और देखते हैं यहाँ पे टिक आता है या फिर नहीं Moco पे। तो भाई देखो यहाँ पे टिक आना स्टार्ट हो चुका है, मतलब टिक आ रहा है जैसा कि आप देख सकते हो। एंड गाइस अगर यहाँ पे Moco हमें अभी डैमेज देगा 25 सेकंड से पहले, कूल डाउन टाइम से पहले, then वो सूट टिक नहीं होगा। अब गाइस हम Moco कैरेक्टर से देखने वाले हैं। तो देखो गाइस Moco से क्या होता है, आप सामने वाले बंदे को जैसे डैमेज दोगे उस पर एक टिक आ जाता है। और इसकी सबसे अच्छी बात मुझे लगा भाई इसका कोई भी कूल डाउन टाइम चक्कर नहीं है, तो ये चीज़ मुझे अच्छा लगा, ठीक है। उसी के साथ साथ गाइस यहाँ पे Shirou कैरेक्टर की एक और बात आप भूल नहीं सकते कि उसका एक और एबिलिटी है जो कि पेंट्रेशन, यहाँ पे 100% पेंट्रेशन पे यहाँ पे अटैक करता है, यानी कि 100% ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है वेस्ट हेलमेट पे।
यानी कि जब उस पर उसको डैमेज पड़ता है Shirou को जब टिक आता है एंड उसके बाद अगर Shirou कैरेक्टर से डैमेज दोगे किसी बंदे को तो 100% ज़्यादा पेनिट्रेशन इफेक्ट पड़ता है। उसी के साथ साथ गाइस यहाँ पे मैं आप सभी को एक बेस्ट ऐप के बारे में बताना चाहूँगा जिससे आप फ्री में डायमंड एंड डीजे ले सकते हो। रूटर ऐप ट्राई कर सकते हो, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में, सभी लोग जाकर ट्राई करो क्योंकि एक ऐसी एप्लीकेशन है जहाँ पे आप लाइव स्ट्रीम देखते हो और फिर वीडियो देखते हो, यानी कि गेम प्ले देखते हो, तो उसके बदले आपको कॉइन मिलता है एंड उस कॉइन को कन्वर्ट कर सकते हो आप पेटीएम कैश में। अगर आप पेटीएम नहीं है फिर भी कोई टेंशन की बात नहीं है, डायरेक्ट आप फ्री फायर में डायमंड ले सकते हो, डायरेक्ट आप डीजे आलोक ले सकते हो, रोनाल्डो कैरेक्टर यानी क्रोनो कैरेक्टर ले सकते हो। तो गैस ये आपके पास अच्छा खासा मौका है, तो जाकर ट्राई करो। आप डायमंड के लिए भी ट्राई कर सकते हो, डीजे आलोक के लिए, और जितना ज़्यादा आप कॉइन अर्न करोगे उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा, उतना ज़्यादा आपको डायमंड मिलेंगे। एंड यहाँ पे डीजे आलोक क्रोनो कैरेक्टर भी ले सकते हो, लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, ट्राई करो। सो गाइस तो यहाँ पे Moco के साइड देखेंगे कि डायरेक्ट यहाँ पे एक टिक देख रहे हो, वो टिक एकदम से चिपका हुआ है बंदे पे, तो ये चीज़ मुझे थोड़ा सा अलग लगा। बट Shirou कैरेक्टर के पास दो एबिलिटी है, इसको हम भूल नहीं सकते, और Moco के पास एक। तो गाइस अभी हमने ग्रेनेड फेंका है, अभी देखो टिक बंदे पे टिक, तो ये भी एक टिक दे देता है और ये चीज़ थोड़ा अलग सा है। अगर हम अभी अगेन इसको यहाँ पे जाके बंदे को डैमेज देंगे फिर भी टिक रहेगा। अब गाइस Moco की एबिलिटी मैं आपको समझा देता हूँ ताकि यहाँ पे और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो Moco के पास एक ऐसा टिक है जिसके कारण यहाँ पे इनेमी पे एक स्पॉट टिक होता है और इसका टिक टाइमिंग लेवल के अनुसार है। और इसको मैंने 6 लेवल कार्ड यूज किया था, Shirou में भी 6 लेवल कार्ड ही यूज किया हमने। और जो यहाँ पे Moco कैरेक्टर है वो हमारा टीममेट को भी टिक दिखाता है एंड जो कि यहाँ पे हमारा Shirou कैरेक्टर टीममेट को नहीं दिखाता वो टिक। तो ये चीज़ थोड़ा सा अलग सीन है। तो बट यहाँ पे हैकर स्टोर में एक खास बात है कि यहाँ पे इनेमी पे एकदम चिपका रहता है। और हमारे Shirou कैरेक्टर की बात की जाए तो इसके पास दो एबिलिटी है, जो कि सबसे पहले तो यहाँ पे सीन ये है कि कोई भी इनेमी आपको डैमेज देता है then उस पर टिक हो जाता है और वही इनेमी यहाँ पे तुरंत उसी टाइम यहाँ पे डैमेज देता है वो टिक हट जाता है। और दोबारा यहाँ पे जब तक 25 सेकंड का एक कूल डाउन टाइम होता है जो कि लेवल के अनुसार होता है और उसी हिसाब से एंड हाईएस्ट लेवल पे 20 सेकंड का कूल डाउन टाइम होता है और उसी बीच में सामने वाले बंदे ने आपको डैमेज दिया तो उस पर टिक नहीं आता है, यानी कूल डाउन टाइम खत्म होना चाहिए। और उसी के साथ साथ अगर वो बंदा पे टिक आता है एंड then उसको आप डैमेज दोगे तो भाई वो 100% ज़्यादा पेनिट्रेशन पड़ता है, उसके हेलमेट एंड वेस्ट पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, जिसके लिए करेक्टर मेन जाना जाता है। मेन इसका जो सबसे अच्छा एबिलिटी है वो कि यहाँ पे वेस्ट एंड हेलमेट पे अच्छा खासा डैमेज देता है। बाकी क्या आप बताओ, आप Moco के साइड जाना चाहोगे और Shirou के साथ, because दोनों की एबिलिटी अपनी अपनी जगह एकदम परफेक्ट है। तो आपको इन दोनों में से कौन सा बेस्ट लगा नीचे कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो। वीडियो पसंद आने में वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। तब तक के लिए गुड बाय।